नमस्कार, आप देख रहे हैं Rashtra Samachar. Corona Virus के बढ़ते संक्रमण के बीच डॉक्टरों पर भी इसके दबाव का असर दिखाई दे रहा है। Chhattisgarh के Raipur से एक मामला सामने आया है, जहां पर एक बुजुर्ग जिंदा महिला को डॉक्टरों ने मृत घोषित कर दिया और परिजन उसे अंतिम संस्कार के लिए लेकर शमशान घाट पहुंच गए। शमशान घाट पर पूरी तैयारी हो चुकी थी, बस महिला को चिता पर रखना था। इस दौरान परिजनों को पता चला कि महिला की पल्स चल रही है। उन्होंने तुरंत ही डॉक्टर को शमशान घाट पर ही pulse check करने के लिए बुलाया और जांच के दौरान डॉक्टर ने महिला को जीवित घोषित कर दिया। Raipur में ही रहने वाली तिहत्तर साल की Laxmibai Agarwal दोपहर तीन से चार बजे खाना खाते समय अचानक बेहोश हो गई। उसके बाद उन्हें तुरंत ही इलाज के लिए Ambedkar hospital ले जाया गया। Emergency में उनका इलाज शुरू किया गया और उनकी कोरोना की रिपोर्ट नेगेटिव आई। इलाज के दौरान डॉक्टरों ने बुजुर्ग महिला का ECG किया और कुछ देर बाद में महिला को मृत घोषित। फिर परिजन ने शव को लेने अस्पताल पहुंचा और एम्बुलेंस से शव को Mukti Dham ले गए, जहां पर अंतिम संस्कार की पूरी तैयारी कर ली गई थी। मौके पर मौजूद अंतिम समय पर लोगों ने देखा कि बुजुर्ग महिला की सांसें चल रही है। तत्काल एक private doctor को चेकअप के लिए बुलाया गया। डॉक्टर ने बताया कि पल्स चल रही है और जल्दी से इन्हें अस्पताल ले जाया जाए। फिर से महिला को Ambedkar hospital ले जाया गया, जहां उन्हें मृत घोषित कर दिया गया था।